अगर आपका एक फेसबुक अकाउंट है तो आज का वीडियो इसी टॉपिक पे। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं लालू और मेरे चैनल Lalu Naina Gyan में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज के वीडियो में बताने वाले हैं कि आप फेसबुक अकाउंट को हमेशा के लिए डिलीट कैसे कर सकते हैं। एकदम सिंपल तरीका है, वीडियो को अच्छे से देखिएगा। वीडियो अच्छा से देखने के बाद और वीडियो पसंद आए आप लोगों को तो एक लाइक कीजिएगा, दोस्तों में शेयर कीजिएगा, सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा, क्योंकि आपके एक सब्सक्राइब से मुझे बहुत बड़ा हौसला मिलता है अच्छा अच्छा वीडियो बनाने का और आप लोगों के बीच में आने का। ऐसे ही मुझे मौका दे और मुझे सब्सक्राइब ज़रूर से ज़रूर करें ताकि मैं भी आगे बढ़ सकूं और आप लोगों के लिए एक अच्छा अच्छा वीडियो ला सकूं। मेरा जो भी वीडियो होगा यूजफुल होगा और पूरे ईमानदारी से वीडियो लेके आते हैं, बहुत ही मेहनत करते हैं। प्लीज़ आप लोग से आप लोग से रिक्वेस्ट है कि मुझे ज़्यादा से ज़्यादा सपोर्ट करें और मुझे सब्सक्राइब करें। चलिए दोस्तों, आप लोगों को ले चलते हैं स्क्रीन पे और दिखाते हैं एकदम सिंपल तरीका से अपना फेसबुक अकाउंट को हमेशा के लिए डिलीट कैसे कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों दिखाते हैं।
सबसे पहले आपको फेसबुक को ओपन करना होगा। जैसे फेसबुक ओपन कीजिएगा उसके बाद ये जो साइड में देख रहे हैं थ्री थ्री लाइन है, इस पर क्लिक करना है। जैसे आप इस पर क्लिक कीजिएगा और यहाँ आपका सेटिंग वाला लोगो है, यहाँ पे आपको क्लिक करना है एक बार फिर से। और सबसे पहला वाला देख सकते हैं लिखा हुआ है यहाँ पर्सनल एंड अकाउंट इंफॉर्मेशन, इस पर आपको एक बार क्लिक कर देना है। और इसके बाद सबसे नीचे वाला देखिएगा अकाउंट ऑनरशिप एंड कंट्रोल, इस पर आपको एक बार क्लिक कर देना है। उसके बाद आपको यहाँ दूसरा वाला पे आपको क्लिक कर देना है, डीएक्टिवेशन एंड डिक्लेशन पे आपको क्लिक कर देना है। जैसे आप इस पे क्लिक कीजिएगा अब आपका ऑप्शन आ चुका है डिलीट अकाउंट का, यहाँ पे आपको टिक कर देना है डिलीट अकाउंट पे और कंटिन्यूअस टू अकाउंट डिलेशन पे क्लिक कर देना है। जैसे आप इस पे क्लिक कीजिएगा एक बार फिर से आपसे पूछ रहा है, ये कंफर्म करने के लिए बोल रहा है, तो कंटिन्यू टू अकाउंट डिलेशन पे क्लिक कर देना है। और इसके बाद आपका अकाउंट हमेशा के लिए डिलीट हो जाएगा। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे डिलीट अकाउंट का सबसे नीचे पे डिलीट अकाउंट का आपका लास्ट में ऑप्शन आ चुका है। अब इसको जैसे आप डिलीट अकाउंट कीजिएगा ये अकाउंट आपका हमेशा के लिए डिलीट हो जाएगा। इससे पहले एक बार इसमें आपको पासवर्ड मांग रहा है, जिस पास पासवर्ड से आप बनाए होंगे फेसबुक, वो पासवर्ड आपको डाल देना है। देख सकते हैं जैसे पासवर्ड डाले हैं फिर से एक आखिरी बार ये कंफर्म अकाउंट के लिए बोल रहा है कि कंफर्म हो जाइए, आपका अकाउंट हमेशा के लिए डिलीट हो जाएगा। कन्फ देखिए यहाँ ऊपर में लिखा हुआ भी है कंफर्म परमानेंट अकाउंट डिले डिलेशन, यानी हमेशा के लिए ये अकाउंट डिलीट हो जाएगा। तो आखिरी बार इस पर हम लोग एक बार क्लिक करते हैं तो आप देख सकते हैं कि अब जो है ये अकाउंट हमेशा के लिए डिलीट हो गया है, please log in in again. आप देख सकते हैं ये अकाउंट हमेशा के लिए डिलीट हो गया है, ये अकाउंट हमेशा के लिए डिलीट हो गया है। ये 30 दिन के अंदर ये अकाउंट ऑटोमेटिक यहाँ से हट जाएगा। 30 दिन के अंदर फिर से अगर आप लॉगिन कीजिएगा तो अकाउंट ओपन हो जाएगा। तो आप देख सकते हैं बहुत ही आसानी से कैसे फेसबुक अकाउंट को डिलीट किया जाता है। तो आज के लिए इतना ही। अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कीजिएगा, अपने दोस्तों में शेयर कीजिएगा।
आज का वीडियो आप लोगों को कैसा लगा? अगर अच्छा लगता है तो एक लाइक कीजिएगा, दोस्तों में शेयर कीजिएगा, सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। आपके एक सब्सक्राइब से मुझे बहुत बड़ा हिम्मत मिलता है आ, आगे और अच्छा अच्छा वीडियो बनाने का, और ऐसे ही अच्छा अच्छा वीडियो मेरे चैनल पे आते रहेगा। आप लोग मुझे ऐसे ही सपोर्ट करते रहे, ऐसे ही प्यार कर देते रहें। तो चलिए दोस्तों आज के लिए इतना ही, मिलते हैं एक अच्छे वीडियो के साथ नेक्स्ट डे में। तब तक अपना और अपने पूरे परिवार का ख्याल रखिएगा।